दोस्तो नमस्कार अनुखा ग्यान यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत हैं। बेहाल होगी। हाला कि ऐसी इस्तिती हर समय ही रही। लेकिन यह बात नास्तिन दमस्कार ने 21 सदी के संब्ध में कही है। नास्तिन दमस्कार ने इस्वर विरोधी यानि एंटिक्राइश कहा था। और कहा था कि तीसरा इस्वर विरोधी एंटिक्राइश जब आएगा तो 27 साल तक तीसरा यूट चलेगा। और दुनिया लगबग समापत हो जाएगी। जिस तरह सीधे समूचे यूरोप में यूद की भविश्यवानी नास्तिन दमस्कार ने किये। दोस्तो इसकी चपेट में भारत के भी आने की संभावना है। नास्तिन दमस्कार ने कहा है कि वो यूद इस्वर विरोधी मैसोपोटामिया आधुनिक इराक में होगा और दुनिया पर खहर धादेगा। दोस्तो नैपॉलियोन और हिटलर को नास्तिन दमस्कार ने इस्वर विरोधी आंटिक्राइस्ट कहा था। और कहा था कि तीसरा इस्वर विरोधी आंटिक्राइस्ट जब आएगा तो 37 साल के तीसरे विश्यूत के साथी दुनिया षमाप वो जाएगा। ऐसे में नास्तिन नमस पर रोह से करने वालों की माने तो तीसरा इस्वर विरोधी ISIS का मुख्या पूरी दुनिया को समाप करने के ओर कदम बढ़ा रहा है। दोस्तों माना जाता है कि नास्तिन नमस ने सोलवी सदी में ही पर्थम विशुद दित्ते विशुद नेपोलियन के समराज्य समित तमाम भविश्यवान की थी जो सच साबित हुई है। दोस्तों यदि आप हमारी इस वीडियो का दूसरा भाग देखना चाहते हैं तो प्लीज इस वीडियो के 10,000 लाइक जल से जल पूरे कराएं। और दोस्तों यदि आपको हमारी इस वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, कमेंट्स करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल अनुखा ग्यान को प्लीज प्लीज सब्सक्राइब जरू करें और हमारे फेस्बुक पेज अनुखा ग